हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का RVeduTube classes में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हो कि ये यहाँ पे सीरीज चल रही है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन चैप्टर की, जिसमें क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व किया जा रहा है, जिसमें 10 पोर्शन है। इसके मैंने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ जो क्वेश्चन है वो मैं पहले सॉल्व कर चुका हूँ। सेवन्थ, एट्थ भी मैं सॉल्व कर चुका हूँ। First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth solve कर चुका हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा है 9th number का क्वेश्चन। यहाँ पर आज हम देखेंगे कि 9th number question में क्या पूछा गया है। तो सबसे पहले 9th number question में हमें दिया गया ए की वैल्यू 3, एन की वैल्यू 8 और एस की वैल्यू 192। डी की वैल्यू हमसे पूछा गया है, डी मतलब कॉमन डिफरेंस। ठीक है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। और डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है ये आपका क्लास 10th के मैथ बुक से, क्लास 10th math की बुक से CBSE page number 112 exercise 5.3 arithmetic progression यानी कि एपी से लिया गया है। ठीक है, तो आप वहां पर जाकर के इस क्वेश्चन को आराम से देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें दिया गया first term a is equal to 3, common difference number of term n is equal to 8, sum of arithmetic progression AP 192। यानी कि ए की वैल्यू, एन की वैल्यू, एस एन की वैल्यू हमें दिया गया है, डी की वैल्यू हमसे पूछा गया है। इसमें डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस होता है। मतलब हमें कॉमन डिफरेंस बताना है कि इस एपी का कॉमन डिफरेंस कितना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सॉल्यूशन 3, यहाँ पे मिस है स्टूडेंट्स, यहाँ पर होगा 9। ठीक है, तो सॉल्यूशन 9 we have, हमारे पास क्या है, a is equal to 3, n is equal to 8, s is equal to 192। So हम इसको सॉल्व करेंगे by using sum of an AP। तो सम ऑफ एन एपी का फार्मूला होता है S n is equal to n by 2, 2 into a plus under bracket n minus 1 into d। Okay, तो यहाँ पर एस एन की वैल्यू हमारे पास है 192, पुट कर देंगे। एन की वैल्यू हमारे पास 8 है और ए की वैल्यू हमारे पास 3 है, plus 8 minus 1 into d, d की वैल्यू हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो 2 1 जा 2 आ जाएगा और 2 4 जा 8 आ जाएगा। ठीक है, so finally 192 is equal to 4 2 into 3 6 plus 8 minus 1 7 d। ये 4 इंटू में उधर जाके डिवीजन में हो जाएगा, तो 192 divide by 4 is equal to 6 plus 7 d, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे तो 4 1 जा 4, 4 4 जा 16 एंड 4 3 जा 12। सॉरी यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, ठीक है। आप लोग बताइए क्या आवाज़ सब सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। एक बार लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए आवाज़ वगैरह सही आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर 4 4 जा 16 और 19 माइनस 16 करेंगे तो 3 रिमेन होगा, 32 हो जाएगा, 4 8 जा 32, ठीक है। तो फाइनली क्या आएगा हमारे पास 48, ये इधर में प्लस 6 है, इधर आके माइनस 6 हो जाएगा 7d, ठीक है। तो यहाँ पर 48 में 6 माइनस कर लेंगे तो हमारे पास 42 आ जाएगा, 42 is equal to 7d, 7 into में उधर जाके डिवीजन में हो जाएगा, यानी कि 42 divide by 7 is equal to d। 7 का टेबल आता है तो पढ़ लीजिए, 7 1 जा 7, 7 6 जा 42। तो फाइनली डी की वैल्यू कितनी आएगी, 6 आएगी। सो हम आंसर लिख सकते हैं यहाँ पर, so common difference of given AP d is equal to 6। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you class.